नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सब लोगों का मेरे YouTube channel doctor Jitendra health care में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाला हूँ एक ऐसी hemeopethi मेडिसिन के बारे में जो कि बॉट्स यानी कि सभी तरह के मस्सों को जड़ से ख़त्म करने के लिए काफ़ी मददगार दवा मानी जाती है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बॉट्स यानी कि मस्सों के बारे में। तो मैं आपको बताऊंगा कि मस्से क्या होते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं और किन hemeopethi दवाओं से हम बॉट्स यानी मस्सों को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, बॉट्स यानी कि मस्से हमारी स्किन में पाए जाने वाली कुछ छोटी-छोटी ग्रोथ होती हैं जो कि एक खास वायरस होता है जिसे ह्यूमन पेपिलोमा वायरस कहते हैं। उसके कारण हमारी बॉडी में डेवलप होते हैं। जब भी हमारी बॉडी से ह्यूमन पेपिलोमा वायरस का इन्फेक्शन हो जाता है तब ये बॉट्स डेवलप होने लगते हैं। ये जो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस होता है ये हमारी स्किन जहाँ से कटी फटी होती है या टूटी फूटी होती है वहाँ से यह हमारे ब्लड में एंटर कर जाता है और फिर जगह-जगह पर छोटी-छोटी ग्रोथ्स बनाने लगता है जिन्हें हम बॉट्स यानी मस्से कहते हैं। दोस्तों, मस्से लगभग 10 प्रकार के होते हैं जिनमें सबसे प्रमुख होते हैं बरूका वल्गैरिस यानी कि जिन्हें हम पामर बॉट्स भी कहते हैं। ये ज़्यादातर हाथों में पाए जाते हैं और ये बड़े-बड़े होते हैं। इसके बाद जो अगले आते हैं वो होते हैं बेरुका प्लाना। ये ज़्यादातर फ्लैट बॉट्स होते हैं यानी कि सपाट होते हैं और ये चेहरे और गर्दन के आसपास ज़्यादा पाए जाते हैं। इसके बाद अगला प्रकार आता है फिलीकॉम बॉट्स का। ये धागे के तरह होते हैं और ज़्यादातर आईलिड्स यानी कि आँखों के आसपास पाए जाते हैं। इसके बाद अगले बॉट्स होते हैं कॉन्डाइलोमा, जिन्हें जेनाइटल वॉट्स भी कहा जाता है। ये जो होते हैं गुप्तांगों के आसपास होते हैं, एनस के आसपास हो सकते हैं, पेनिस पर हो सकते हैं। इसके बाद अगले वॉट्स आते हैं प्लांटर वॉट्स। ये पैरों के तलवों में पाए जाते हैं और ज़्यादातर ये पेनफुल होते हैं, एक लंप के रूप में होते हैं। इसके अलावा भी बॉट्स के बहुत सारे टाइप होते हैं। अगर आपको इनमें से किसी भी तरह के मस्से हैं तो आप बारटॉक hemeopethi मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे कि जो आपके बॉट्स यानी कि मस्सों की समस्या है बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। और इस बारटोक मेडिसिन के काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं। दोस्तों, ये मेडिसिन आपको एक hemeopethi मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। और आप देख सकते हैं कि इसमें दो प्रकार के ड्रॉपर निकलते हैं, जो कि एक पीने के लिए होता है और एक मस्सों के ऊपर लगाने के लिए होता है।
ये प्लास्टिक में जो आता है, ये बॉट्स के ऊपर यानी कि मस्सों के ऊपर तीन बार दिन में लगाना होता है। और ये जो कांच की शीशे में आता है, ये दस दस बूंद पानी के साथ दिन में तीन बार पीनी होती हैं, सुबह दोपहर शाम। अगर आप मस्से जैसी समस्याओं से जूझ रहे हैं और काफ़ी दवाओं का सेवन करके थक चुके हैं और आपको अभी तक कोई भी लाभ देखने को नहीं मिला है, तो एक बार इस बारटोक hemeopethi मेडिसिन का प्रयोग ज़रूर करें, जिससे कि जो आपकी मस्सों की समस्या है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। और आपको इस दवा का सेवन एक से दो महीने तक करना है, जिससे कि जो आपकी मस्सों की समस्या है वो जड़ से ठीक हो जाए और फिर कभी दोबारा ना हो। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ बारटोक hemeopethi मेडिसिन दवा के बारे में आप लोगों को पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर ये मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।